बंगाल में चुनाव के नतीजे जो सुबह से लेकर जो अभी तक सामने आए हैं उसे देखकर तो साफ जाहिर है कि शायद इस बार एक बार फिर से ममता ही अपनी सरकार बनाएगी। लेकिन इससे पहले ही अभी हालांकि अभी रिजल्ट निकलने में अभी थोड़े ही चंद घंटे ही समय बाकी रह गए हैं, लेकिन उससे पहले ही TMC जो कार्यकर्ता है और जो TMC के सपोर्टर्स हैं वो अभी से जश्न मनाना शुरू कर दिया है। जी हाँ, आपको बता दें कि वे जीत का जश्न मनाने के लिए सड़कों पर उतर चुके हैं और इसे लेकर अब जो चुनाव आयोग है वो भी अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। जी हाँ, ये जो खबर आपको दिखा रहे हैं, आपको बता दें कि सड़कों पर उतर कर वे रंग लगा रहे हैं, एक दूसरे को रंग लगा रहे हैं, झंडा फहरा रहे हैं और सड़कों पर उतर कर खेला होबे और TMC के जो जयकारे लगाते नजर आ रहे हैं। और इसे लेकर जो चुनाव आयोग है वो अपना गुस्सा जाहिर करे हुए अपनी नाराजगी जताते हुए कह रही है कि मुख्य चुनाव आयोग ने ये जो निर्देश है वो मुख्य सचिव को दिया है कि जल्द ही इस पर कोई सख्त कार्यवाही की जाए। कोरोना के चलते, कोरोना को मद्देनजर रखते हुए किसी भी तरह के विजयी जुलूस का और किसी भी तरह के जश्न मनाने की हर तरह की जो रैली थी उस पर पाबंदी लगाई गई थी। हालांकि जो रिजल्ट अभी सामने आ रहे हैं सुबह से और जैसे जैसे TMC की जो जीत की संभावना है वो बढ़ चुकी है, उसे देखते हुए TMC के जो कर्मी है और जो TMC सपोर्टर्स है वो खुद को रोक नहीं पाए और वे सारे नियमों को दरकिनार करते हुए सड़कों पर उतर आए। और जिसके बाद देखने को मिला कि जो मुख्य सचिव है इसे लेकर काफी ऐतराज नजर आई। और इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी है हमारी चीफ एडिटर सोनी जी, उनसे बात करेंगे कि अभी तक जो बंगाल में जो मतगणना का जो दौर चल रहा है, मतगणना चल रही है, उसका अब तक का क्या अपडेट है, क्या आंकड़े सामने आ रहे हैं और जो TMC जिस तरह से जश्न मना रही है उसे लेकर जो निर्देश जारी किया गया, बावजूद इसके अभी बंगाल में क्या हालत देखने को मिल रही है, क्या स्थिति देखने को मिल रही है, चलिए जुड़ते हैं उनसे फोन लाइंस के जरिए।
जी हाँ सुहाना, इस वक्त मैं आपको बता दूं कि बंगाल विधानसभा चुनाव के जो नतीजे सामने आ रहे हैं उसमें एक बार फिर से बंगाल के मुख्यमंत्री Mamta Banerjee जो हैं हैट्रिक मारने जा रही हैं। हालांकि शाम तक पूरे परिणाम जो है वो आ जाएंगे और पूरे तरीके से साफ हो जाएगा कि कितने संख्या से, कितने वोटों से Trinamool Congress ने जीत हासिल की है। हालांकि इस वक्त की जो बड़ी खबर है आपको बता दें कि Trinamool Congress सबसे आगे चल रही है। Mamta Banerjee की पार्टी को रुझानों में स्पष्ट बहुमत जो है वो मिलता दिख रहा है। तृणमूल को 207 से ऊपर, BJP को 80-81 से ऊपर, लेफ्ट को 2 और अन्य पार्टियों को 2 सीटों की बढ़त हासिल हुई है। सुहाना, इस वक्त मैं बता दूं, मैं जोड़ासांको विधानसभा क्षेत्र में इस वक्त मौजूद हूं और यहां पर जो तस्वीरें दिख रही है कि जिस तरीके से जैसे जैसे नतीजे सामने आए वैसे वैसे जो है तस्वीरें जो खुलकर निकल कर आ रही है कि तृणमूल के समर्थकों में काफ़ी खुशी का माहौल है। हालांकि इलेक्शन कमीशन ने यह आदेश दिया था कि जश्न नहीं मनाया जाए, लेकिन उनके फैसलों को दरकिनार करते हुए तृणमूल के जो समर्थक हैं वो दोपहर से ही हालांकि उनमें खुशी का माहौल देखा जा रहा है। वो होली खेल रहे हैं, पटाखे छोड़ रहे हैं और तरह तरह की जो है वो मिठाइयाँ बांटते हुए नजर आ रहे हैं। और इस बीच नंदीग्राम की अगर बात करूँ सुहाना मैं, कि नंदीग्राम में हालांकि सवेरे के वक्त जब रुझानों की गिनती की जब शुरुआत हुई थी तब ये पता चल रहा था कि वहाँ से नंदीग्राम से जो है शुभेंदु अधिकारी आगे चल रहे थे, लेकिन जैसे जैसे रुझान जो है फर्स्ट राउंड, सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड की जो गिनती जो है वो शुरू होने लगी और जारी होने लगी, तब जाकर पता चला कि वहाँ पर एक बार फिर से Mamta Banerjee ने ही जीत हासिल की है। नंदीग्राम के इस वक्त मैं बात कर रही हूँ, जो तस्वीरें निकल कर आ रही हैं कि एक बार फिर से वहाँ पर Mamta Banerjee आगे चल रही हैं। और हैरत करने वाली बात यह है कि जब इलेक्शन चल रहा था तो शुभेंदु अधिकारी ने ये अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की थी कि अगर मैं नंदीग्राम सीट से, हालांकि तृणमूल में वो थे पहले, उसके बाद उन्होंने हाल ही में कुछ दिन पहले ही उन्होंने इलेक्शन के पहले ही भाजपा का दामन थामा था और जिस तरीके से उन्होंने सभा के दौरान, रैलियों के दौरान जो अपने लोगों को संबोधित करते हुए जो स्पीच रखे थे सभा के दौरान, उन्होंने साफ साफ शब्दों में कहा था शुभेंदु अधिकारी ने कि इस बार अगर मैं भाजपा में जा रहा हूं और अगर हार जाता हूं वहां से नंदीग्राम सीट से तो मैं पार्टी को छोड़ दूंगा। लेकिन इस वक्त जो रुझान सामने आ रहे हैं सुहाना, उससे साफ पता चल रहा है कि एक बार फिर से लगता है कि नंदीग्राम से Mamta Banerjee ही आगे निकलने वाली हैं, जो खबरें निकलकर सामने आ रही है। वैसे आपको बता दूं कि जिस जश्न मनाने और जुलूस निकालने से साफ जो मना किया गया था, तो वो तस्वीरें जो है वो निकलकर एक तरफ सामने जो आ रही है कि लोग काफ़ी जश्न मनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और बंगाल में असल मुकाबला BJP और TMC में है और सुबह से ही तृणमूल ने रुझानों में जो आगे चल रही है, BJP पीछे जा रही है। इसे देखते हुए अब तक के रुझानों से तो साफ पता चल रहा है कि तृणमूल एक बार फिर से हैट्रिक मारने की तैयारी कर रही है। सुहाना।